प्रदेश में सरकार की लाख कोशिशों के बाद भी महिला और बच्चियों के साथ अपराध थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताजा मामला लखीमपुर का है, जहां पड़ोसी युवक मां बेटी को अकेला देखकर घर में घुस आया और नाबालिग युवती से छेड़छाड़ करने लगा और युवक ने नाबालिग के कपड़े फाड़ दिए। वहीं छेड़छाड़ का विरोध करने पर युवती की मां पर चाकुओं से ताबड़तोड़ वार किए और फिर आरोपी युवक मौके पर से फरार हो गया, जिसके बाद पीड़ित नाबालिग ने मां को गंभीर हालत में जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां घायल महिला का इलाज चल रहा है।
मेरे घर में घुस आए थे, अब दरवाज़ा खुला था, घुस आए थे और हम कमरे में हम लोग थे तो फिर डायरेक्ट कमरे में ही आ गए थे और हमारा टॉप पकड़ कर खींचा, कमरे में वो एक तखत पड़ा था उस पर लिटा दिया और फिर मम्मी जब बचाने लगे, वो दरवाज़ा बंद करने लगे, जब मम्मी आ गई बीच में, कहा दरवाज़ा ना बंद करो, तो उन्होंने मम्मी के यहाँ चाकू मार दिया, चोट लग गई, इधर भी मार दिया, मेरे भी चाकू लगा है, यहाँ गर्दन में लगा हुआ है। और वो मार कर तब तक हम लोगों ने मम्मी ने चिल्लाने लगी, तब पड़ोस लोग के आ गए तो उनको पकड़ कर बाहर ले गए, तो मम्मी को हॉस्पिटल लाए, तब हम भी चले गए थे।
ये कोतवाली सदर क्षेत्र में गढ़ी रोड पर कल एक घटना की सूचना मिली, जिसमें मनोज त्रिवेदी अभियुक्त इसके साथ एक और अभियुक्त एक घर में घुसकर एक महिला और उसकी बेटी के साथ मारपीट की और उसकी बेटी ने बताया कि उसके साथ छेड़खानी भी इन लोगों ने की है। उसके आधार पर कोतवाली सदर में मुकदमा पंजीकृत हुआ है एक हज़ार ग्यारह बटे उन्नीस और उसके आधार पर कार्रवाई की जा रही है।
वहीं सूचना मिलने के बाद पुलिस टीम मौके पर पहुंची और पीड़िता की तहरीर पर मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश में जुट गई। पुलिस जल्द ही आरोपी की गिरफ्तारी का दावा कर रही है। छेड़छाड़ की इस वारदात से पीड़ित के परिवार में दहशत का माहौल है। पंजाब केसरी टीवी के लिए लखीमपुर से शारिक खान की रिपोर्ट।